नमस्कार दर्शकों, यूट्यूब के मेरे चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं आपसे चर्चा करूँगी धनु राशि का 2019 का राशिफल कि धनु राशि वालों के लिए वर्ष 2019 कैसा जाएगा। धनु राशि एक ऐसी जाती है, राशि है जो काफ़ी संवेदनशील राशि है। ऐसी राशि जो सबका ख्याल रखती है, बड़ी केयरिंग और लविंग नेचर होती है। जो उसका जो सबसे पॉजिटिव पॉइंट है वो है उसका हट, यानी धनु राशि वाले अगर मन में कुछ चीज़ ठान लेते हैं तो उसको करके रखते हैं, उनको उस अपनी जगह से डिगा देना बहुत मुश्किल है और ये उनकी बड़ी समर्थ है। और वर्ष 2019 में ज़रूरत है कि वो अपने इसी जो उनका गुण है हठ धर्मी का, उसको अपना स्ट्रेंथ बना के चलें, क्योंकि 2019 में जो ग्रहों की स्थिति बनी हुई है, गुरु व शनि दोनों जो मेन प्रमुख ग्रह हैं वो इस बात का संकेत दे रहे हैं कि 2019 का वर्ष जो है आपका कोई भी काम बिना मेहनत के सफल नहीं होगा। आपको मेहनत ज़्यादा करनी पड़ेगी, क्योंकि लग्नेश आपका जो आपका जो लग्नेश गुरु है वो आपके द्वादश में चला गया है और जब लग्नेश द्वादश में चला जाता है तो जातक को किसी भी काम में अच्छी खासी मेहनत करनी पड़ती है, काम में पूरा डिवोशन देना पड़ता है, डूबना पड़ता है। ये नहीं कि आपको थोड़े से, जैसे आपको 2018 में था कि धनु राशि वालों को थोड़े से ही प्रयास से काफ़ी कुछ सफलता मिल गई थी और काफ़ी अच्छा वक्त गया था 2018 का धनु राशि वालों का, पर इस साल ऐसा नहीं है। इस साल धनु राशि वालों को मेहनत करनी पड़ेगी और मेहनत करने के बाद ही उनको फल मिलेगा। अच्छा, इस बार एक विशेष बात यह है कि धनु राशि वालों के लिए विदेश की बहुत अच्छी संभावना बनी हुई है, क्योंकि लग्न द्वादश में चला गया, इसलिए ऐसे जातक जो नौकरी बाहर की तरफ जाके करना चाहते हैं उनको ज़्यादा सफलता मिलेगी, बशर्ते उनको कि जो नौकरी यहाँ ढूंढना चाहते हैं। यानी अगर आप बाहर नौकरी के लिए प्रयास करें तो आपको नौकरी जल्दी मिलेगी। जो जातक विदेश यात्रा में जाना चाहते थे धनु राशि के, वो जातक 2019 में आराम से विदेश यात्रा भी जा सकते हैं। उनका विदेश में कोई बिजनेस था या उनका कोई काम है, कोई असाइनमेंट है, तो वो भी बड़ी आराम से पूरा हो सकता है। जो स्टूडेंट पढ़ाई कर रहे हैं और उनका प्लान था कि विदेश में उनको कोई एडमिशन मिल जाए, किसी कोर्स में एडमिशन लेना चाहते थे, कोई डॉक्टरी वगैरह के लिए बाहर जाना चाहते थे, तो उनके लिए बहुत अच्छा समय है। वो धनु राशि के प्रयास करेंगे तो उनको एडमिशन मिल जाएगा। साथ ही धनु राशि के वो जातक जो कई वर्षों से परेशान थे और मकान को ढूंढ रहे थे, कई बार मकान ढूंढ लेते थे, पैसे का इंजाम हो जाता था पर मकान उनकी इच्छा के अनुसार नहीं मिलता था। मकान का कई बार मकान के सौदे में कोई प्रॉब्लम आ जाती थी, बार बार लगता था मकान नहीं आ पाएगा, पर अब धनु राशि के जातक जो हैं 2019 में उनका मकान आ सकता है और बड़े आराम से उनकी इच्छा का मकान उनकी इच्छित जगह पे आ सकता है। अगर आप कोई वाहन खरीदना चाहते हैं, आपकी कोई और बड़ी प्रॉपर्टी खरीदने का विचार है, तो 2019 का वर्ष जो है धनु राशि के जातकों के लिए बहुत अच्छा है। जहाँ तक हम बात करें धनु राशि के ऐसे जातक जिनका विवाह होने की संभावना है, तो धनु राशि के जातकों का विवाह जो है 2019 में हो सकता है, क्योंकि एक तो जब अप्रैल और अगस्त में गुरु और शनि वक्री होंगे तब स्थिति बैठेगी, और एक नवंबर के बाद जब गुरु धनु राशि में प्रवेश कर जाएँगे और धनु राशि में गुरु और शनि दोनों होंगे, तो ये नवंबर दिसंबर का महीना ऐसा है कि आपकी बहुत, यानी जो शादी में बार बार बाधाएँ आ रही थी वो सारी बाधाएँ दूर हो जाएँगी। जब गुरु और शनि जैसे दोनों ग्रह जो हैं आपके सप्तम भाव को दृष्टि देंगे तो कोई भी किसी प्रकार की बाधा नहीं रहेगी और आपकी शादी होने की भी संभावना बनी हुई है। तो ये तो सब मेन मेन पॉजिटिव बातें हुई कि धनु राशि वालों के लिए विदेश यात्रा का बहुत अच्छा समय है, विदेश में जाके नौकरी करने का अच्छा समय है, मकान के लिए अच्छा समय है।
अब हम बात करते हैं धनु राशि के जो स्टूडेंट हैं। धनु राशि के स्टूडेंट के लिए संघर्ष, ये समय का मैं संघर्ष का समय मानूँगी, क्योंकि उनको अपने पढ़ाई में बड़ी कंसंट्रेशन नहीं हो पाएगी, बिल्कुल उनका ध्यान नहीं लगेगा, शरीर में आलस की मात्रा ज़्यादा बढ़ जाएगी, वो थोड़ा घूमा फिरी ज़्यादा करेंगे, उनका मन घर में कम लगेगा, कंसंट्रेशन बहुत उनको देरी से होगी। उनको या तो वो अप्रैल अगस्त के महीने में अपनी मेन मेन पढ़ाई करें, पर ऐसा पॉसिबल नहीं है कि आप कुछ समय पढ़ाई करें कुछ समय पढ़ाई ना करें, पर उनको थोड़ा सा मन लगा के अपने मन अपने मन को कंट्रोल करना पड़ेगा, क्योंकि उनको अगर पढ़ाई के लिए गोचर मिलेगा तो वो जाके नवंबर में मिलेगा। नवंबर को जब 15 नवंबर को गुरु धनु राशि में प्रवेश करके आपके लगन पे विचरण करेंगे, तब आपके लिए सारी पॉजिटिव स्थिति बनेगी कि आपका ध्यान पढ़ाई में लगेगा, आपका कंसंट्रेशन पावर बढ़ेगी, आप जो याद करेंगे वो आपको काफ़ी समय तक याद रहेगा। इसलिए धनु राशि के जो स्टूडेंट हैं उनके लिए संघर्ष का समय है। साथ ही जो धनु राशि के जो जातक जो अपने प्रेम संबंधों में है उनके लिए भी थोड़ा समय शुभ नहीं मानती, क्योंकि हो सकता है कि आपकी कई बार 2019 में नवंबर तक कई बार ऐसी स्थिति मिले कि आपके कभी संबंध बने कभी संबंध टूटे और आप काफ़ी अपने को हताशा भरी महसूस करें। इसलिए मेरा धनु राशि वालों से गुजारिश है कि धनु राशि वाले अपना संयम और धैर्य बना के रखें, क्योंकि धनु राशि काफ़ी जो है साहसी राशि है जो हमेशा संघर्ष करके आके निकलती है, उनको इस समय भी संघर्ष बना के चलना चाहिए। और धनु राशि पे क्योंकि शनि की साढ़े साती का प्रभाव है, इसलिए मैं धनु राशि के जातकों से रिक्वेस्ट करूंगी कि हो सके तो वो शनि का कुछ उपाय करें। शनि के उपाय के तौर पर एक छोटा सा उपाय मैं आप उनको ये बता रही हूँ कि उनके उनके पास मोबाइल है, आजकल हर एक के पास मोबाइल है। आप ये कर सकते हैं कि मोबाइल पे कम से कम शनिवार और मंगलवार को आप सुंदरकांड सुनें। और अगर आपको सुंदरकांड सुनने में कोई ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है, आपको लगता है नहीं इसमें कोई ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं हो रही, तो मैं कहती हूँ आप रोज़ सुन लीजिए। आप देखिए कि आप पे शनि का प्रभाव इतना जो प्रभाव है वो कम होना शुरू हो जाएगा और आपके काम अपने आप बनने लगेंगे और आपकी सोच क्या पॉजिटिव होने लगेगी, थॉट्स आपके बढ़िया होने लगेंगे। आप रोज़ सुंदरकांड सुनेंगे तो आपके अंदर अच्छी पॉजिटिव एनर्जी आएगी। साथ ही आप शनिवार को जो है शनि मंदिर भी जा सकते हैं। जो धनु राशि के जातक काफ़ी धर्म कर्म वाले हैं और उनकी धर्म में भी रुचि है, अगर वो चाहें तो आप अपनी साढ़े साती के उपाय के तौर पर शनिवार का व्रत रखें, बिना नमक का खाना खाएं और साथ ही सुंदरकांड का पाठ करने के बाद शनि मंदिर जाके तेल का दान देकर फिर आके शाम को भोजन ग्रहण करें। पर ध्यान रखें आपको भोजन में नमक का सेवन नहीं करना। साथ ही धनु राशि के वो जातक जो मंगलवार का व्रत करते हैं उनको भी इस बात का ध्यान रखना है कि उनको भोजन में नमक का सेवन नहीं करना, क्योंकि हनुमान जी के जो व्रत होता है उसमें नमक का सेवन करना है वर्जित। और इस प्रकार से अगर धनु राशि के जातक प्रयास करें तो उनके जो है साढ़े साती का इफेक्ट कम हो सकता है। साथ ही अगर उनको लगे कि साढ़े साती का ज़्यादा प्रभाव आ रहा है, वो काफ़ी मेहनत भी कर रहे हैं और उतने रिजल्ट भी नहीं आ रहे, तो उनको एक कोशिश करनी चाहिए कि अगस्त माह में जब सावन का महीना आए तो वो तो वो जो है रुद्राभिषेक करा लें, उससे भी शनि की शांति हो जाएगी। और इसके बावजूद भी उनके अगर बाधाएं खत्म नहीं होती तो वह हनुमान जी को चोला भी चढ़ा सकते हैं। हनुमान जी के चोले की विधि आपको कोई भी समर्थ पंडित बता देगा, किसी भी पंडित से आप पूछ सकते हैं, विधि विधान से आपको हनुमान जी का चोला चढ़वा देगा। हनुमान जी का चोला चढ़ने के बाद आप जो चोला चढ़ जाए हनुमान जी के, उसके बाद आप उसका तिलक भी अपने माथे पर धारण कर सकते हैं। आपकी काफ़ी बाधाएं दूर होंगी, आपका कोई विशेष काम होगा तो उसके भी सार्थक होने की संभावना बनी हुई है। इस प्रकार धनु राशि वालों के लिए एक मिला जुला समय है। दो हज़ार उन्नीस, दो हज़ार उन्नीस में कुछ उनके कुछ काम तो हो रहे हैं, कुछ काम उनके रुकते दिख रहे हैं, क्योंकि उनके उनको मेहनत बहुत ज़्यादा करनी पड़ेगी 2019 में। 2019 में कहूँगी ऐसा कोई समय नहीं है कि आप जिस चीज़ पे हाथ रख दो वो काम हो जाए, ऐसा समय नहीं है, क्योंकि गुरु और शनि जो दो मुख्य ग्रह हैं वो आपके पक्ष में नहीं है। जब तक दो मुख्य ग्रहों में से एक ग्रह का आशीर्वाद नहीं मिल जाता, काम इतनी आसानी से नहीं होते, इसलिए आपको थोड़ा संघर्ष करना पड़ेगा। एक तो अप्रैल अगस्त के महीने, अप्रैल से लेकर अगस्त का समय कुछ ऐसा आ रहा है जब आपके लिए पॉजिटिविटी है, और एक नवंबर के बाद का समय कुछ ऐसा आ रहा है जब आपके बने हुए काम होने लगेंगे। इसलिए आपका जो रूटीन का काम है, रूटीन का काम करिए। मैं तो दो धनु राशि के जातकों को सलाह दूंगी कि 2019 में वो नवंबर से पहले कोई नया काम करने का विचार ना करें, क्योंकि उस काम में कोई ना कोई बाधा आ सकती है। इसके साथ ही दर्शकों, मेरी जो दर्शक मेरा वीडियो देख रहे हैं और उनको कोई प्रॉब्लम हो, कोई प्रश्न पूछना चाहते हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, अपनी डेट ऑफ बर्थ, टाइम और प्लेस दे सकते हैं, मैं उनके प्रश्नों का जवाब दूंगी। ये हो सकता है कि मुझे प्रश्न का जवाब देने में देर हो जाए, इसके लिए क्षमा चाहूँगी, पर मेरे पास काफ़ी लोगों के प्रश्न आते हैं और मुझे सभी का जवाब देना पड़ता है, इसलिए मैं बारी बारी से सबको जवाब देती हूँ। इसके साथ ही दर्शकों, मैं अपना वीडियो समाप्त कर रही हूँ। साथ ही जिन दर्शकों ने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं करा, मेरी उनसे प्रार्थना है कृपया मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें, साथ ही बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे जब भी मैं अपने वीडियो अपलोड करूँ उसकी नोटिफिकेशन आप तक जाएँ और आप मेरा वीडियो देख सकें। इसके साथ ही दर्शकों, नमस्कार दर्शकों, जय माता दी।